आगे बढ़ते हैं। मध्यप्रदेश में एक ऐसी जगह है जहां ठंड में अजगर धूप सेकते हैं। यहां एक दो नहीं बल्कि इन सांपों की तादाद सैकड़ों में है, इसलिए लोग इसे अजगर लोक भी कहते हैं। ये रिपोर्ट देखिए।
MP में अजगर लोक, अजगर घूमते हैं बेरोक टोक, ठंड में धूप सेंकते हैं ये शिकारी, दूर दूर से देखने आते हैं सैलानी। इस पथरीले इलाके में हर साल ठंड में एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों अजगर अपने बिलों से बाहर निकल आते हैं, इसलिए भी इस इलाके का नाम अजगर दादर है। मंडला से 29 किलोमीटर की दूरी पर अजगरों का ये नेचुरल हैबिटेट है, जो कान्हा नेशनल पार्क से 30 किलोमीटर की दूरी पर है। ये करीब 217 हेक्टेयर में फैला हुआ है। यहाँ पत्थर और मिट्टी के बने छेदों की भरमार है। इन बिलों से निकलते अजगरों को देखने के लिए न सिर्फ स्थानीय लोग बल्कि दूर दूर से पर्यटक आते हैं। यहाँ आना उन्हें रोमांचित करता है, लेकिन इस खास जगह का विकास ना होने की पीड़ा उनकी बातों में झलक आती है।
ये चौथी बार हो गया अजगर दादर आना। अच्छा लगता है यहाँ पे अजगर निकलते रहते हैं, तो रेगुलरली एक जगह पे कुछ ना कुछ वाइल्ड लाइफ का एक्सपीरियंस रहता है यहाँ पे। और यहाँ पे जो अभी दो लोग रहते हैं जो यहाँ पे निगरानी रखते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा है कि टूरिस्टों को बताते हैं क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, और उसके बाद अजगर दिखाने लेने के लिए जाते हैं, तो ये सबसे अच्छी बात है। और आगे जो भी मतलब ये जैसा एरिया है और कान्हा के पास ही है, तो थोड़ा बहुत टूरिस्ट के लिए सुविधा होनी चाहिए। सबसे बड़ी तो ये चीज़ वाइल्ड लाइफ के लिए होनी चाहिए कि इसका एक गैलरी बनाना चाहिए दूर से, जहाँ पे लोग दूर से अजगर को देख सकें। जैसे हम अभी जाते हैं तो पूरा वो जो होल से निकलते हैं वो लोग उसके पास चले जाते हैं, फिर वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, फिर अंदर घुस जाते हैं। अगर हम कोई गैलरी बना दे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तो दूर से हम इसको देख सकते हैं।
काफ़ी अच्छा लगा यहाँ आकर। कान्हा के बाद हम यहाँ पर आए और काफ़ी अच्छी जगह थी, हमें बहुत सारे अजगर देखने मिले। यहाँ आने की जो रोड है वो कच्ची रोड है, अगर वो डेवलप हो जाए तो काफ़ी आसान हो जाएगा। ये एक बहुत अच्छी टूरिस्ट प्लेस है जो डेवलप होनी चाहिए। और कान्हा के बाद लोग आसपास घूमने के लिए जगह ढूंढते हैं, तो ये एक बहुत अच्छी जगह है घूमने के लिए।
दिसंबर में यहाँ सैलानियों का आना शुरू हो जाता है। जानकार मानते हैं कि यहाँ का माहौल अजगरों के लिए अनुकूल है। बस जरूरत है यहाँ के विकास की, ताकि न केवल अजगरों का संरक्षण हो बल्कि पर्यटन के तौर पर यह जगह अलग पहचान बना सके।
अजगर दादर एक ऐसा स्थान है हमारे मंडला जिले का, जहां पर बहुतायत मात्रा में अजगर मिलते हैं। यहाँ की चट्टानों में जो सरंध्रता है और वहाँ का जो पर्यावरण है, पारिस्थितिकी तंत्र है, उस आधार पर सबसे ज़्यादा अजगर अजगर दादर में मिल रहे हैं। आहार श्रृंखला में वहाँ पर उन्हें चूहे, छोटे जीव, पक्षी और खरगोश जैसे जीव वहाँ पर उपलब्ध हैं। टूरिज्म के हिसाब से भी और प्राकृतिक वातावरण को संरक्षित करने की महती आवश्यकता है।
यहाँ सैकड़ों की तादाद में अजगर रहते हैं। ठंड के मौसम में इन्हें यहाँ शिकार भी आसानी से मिल जाता है, क्योंकि इस इलाके में चूहे बहुत हैं। यही वजह है कि अजगर का ये नेचुरल हैबिटेट बन गया है।
मंडला से महज 28 किलोमीटर दूर है अजगरों का ये आशियाना। अजगरों के सैकड़ों की संख्या होने की वजह से नाम पड़ा है अजगर दादर। यहाँ छोटे और बड़े अजगर सरलता से देखे जा सकते हैं। कान्हा नेशनल पार्क के करीब है यह दर्शनीय स्थल और कान्हा नेशनल पार्क से पर्यटक और लोग यहाँ भारी संख्या में पहुँचते हैं, लेकिन सुविधाओं के नाम पर यहाँ कमी देखी जा रही है और ना ही अच्छी सड़क है और ना पानी पीने की कोई उचित व्यवस्था। लगातार कई वर्षों से शासन प्रशासन को अव्यवस्थाओं के बारे में बताया गया है, लेकिन आज तक शासन प्रशासन ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। यह स्थान एक अच्छा पर्यटक स्थल बन सकता है। अब ज़रूरत है इस स्थान को संरक्षित करने की। अजगर दादर से देवेंद्र यादव, मंडला।